राजेंद्र सिंह जी, राष्ट्रीय महामंत्री श्याम शर्मा जी, संगठन मंत्री आदरणीय सुरेश जैन जी, आदरणीय सुधीर पाठक चंद्रशेखर जी और उपस्थित सभी इस सम्मेलन के लिए सम्मिलित हुए सभी सम्मान्य अतिथि भाई और बहनों, सबसे पहले मैं Nagpur का सांसद होने के नाते मैं आप सबका Nagpur में स्वागत करता हूं, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। Bharat Vikas Parishad के नाम में ही भारत भी है और विकास भी है, और इसीलिए हम सब लोग मिलकर हमारे भारत को, हमारे देश को, हमारे हिंदुस्तान को, हमारी मातृभूमि को सुखी, समृद्ध, संपन्न और शक्तिशाली बनाना चाहते हैं। हमारे सबके मन में ये भाव है कि हमारी मातृभूमि भय, भूख, आतंक और भ्रष्टाचार से मुक्त हो। हमारे मन में ये भी भाव है कि हम दुनिया की महाशक्ति बने, विश्व गुरु बने, और इसलिए ये जो अनेक प्रकार के राष्ट्र के पुनर्निर्माण के उद्दिष्ट हमारे सामने हमने रखे हैं, उस उद्दिष्टों को पूरा करने के लिए ही एक मिशन के रूप में विकास परिषद के कार्य में आप सब लोग कार्य कर रहे हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें स्वतंत्रता मिली है। तब लोकमान्य तिलक जी और आगरकर जी के बीच में एक काफी बड़ा विवाद था। विवाद इसलिए बात था, बात के लिए था कि पहले स्वराज्य चाहिए कि पहले हमें सामाजिक सुधार करने चाहिए। स्वराज्य और सुराज्य ये दोनों के लिए समाज में परिवर्तन पहले होना चाहिए, हमें समाज को सुधारना चाहिए, ये आगरकर जी का मत था। पर अंग्रेजों का जो हमारे देश पर एक प्रकार से जो गुलामी थी, उसको दूर किए बिना, स्वराज्य मिले बिना हम सुराज्य का निर्माण नहीं कर सकते हैं। ये युक्तिवाद लोकमान्य तिलक जी इन्होंने बार-बार किया और उन्हीं के बात को लोगों ने समर्थन भी किया था। सैंतालीस में हमें स्वतंत्रता जरूर मिली है और आज हम हमारे देश का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। और इस पचहत्तर साल के इतिहास ने हमें बहुत कुछ सिखाया भी है और कुछ दिया भी है। सैंतालीस के पूर्व का इतिहास देश के समर्पण के लिए, देश के स्वाधीनता के लिए और देश को गुलामगिरी से मुक्ति दिलाने के लिए एक संघर्ष का इतिहास था। और उसी इतिहास में हमने प्रेरणा लेकर स्वराज्य के निर्माण करने का संकल्प हाथ में लिया।
महात्मा गांधी जी अक्सर ये कहते थे कि हमें स्वराज्य मिला है, अब सुराज्य निर्माण करना है। और सुराज्य का उल्लेख वो रामराज्य के रूप में करते थे। हमारे Nagpur में 1932 में डॉक्टर हेडगेवार जी ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की थी। और हेडगेवार जी ने जब ये स्थापना की थी तो उनके पीछे उनका उद्देश्य ये था कि हमारे देश में इतना बड़ा देश होने के बाद में भी, इतना शक्तिशाली देश होने के बाद में भी, यहाँ व्यापार कर हुए आए हुए अंग्रेजों ने हमारे देश को कैसे गुलाम बनाया और इसलिए इसका कारण क्या है और इसलिए हमारे समाज को जगाना पड़ेगा, व्यक्तियों को संस्कारित करना पड़ेगा और सुखी समृद्ध समाज को निर्माण करके बलशाली राष्ट्र का निर्माण करना होगा। अगर ये हम करेंगे तो ही हमारा देश भविष्य में प्रगति कर सकेगा। और इसी भाव से उन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की। आज हमारे देश में हम सब काम करते समय उद्दिष्ट के बिना तो कोई कोई कार्य नहीं होता। हिंदी गीतों में एक गीत था, मैं तो चला जिधर चले रास्ता, मुझे क्या फिक्र है कहाँ मेरी मंजिल, मैं तो चला जिधर चले रास्ता। ऐसी तो हमारी हमारी सफर नहीं है। हमारा उद्दिष्ट निश्चित है और उद्दिष्ट निश्चित होने के कारण हम सबको अलग-अलग क्षेत्र में किस प्रकार से कार्य करना है, यही हमारे सामने सबसे बड़ा चैलेंज है। Bharat Vikas Parishad के बारे में आपकी हमारी जो वैचारिक भूमिका है, उसमें हम सामाजिक दायित्व के साथ, सामाजिक जिम्मेदारी के साथ, social consciousness and social responsibility के साथ हम समाज में गुणात्मक परिवर्तन करने के लिए कार्य करते हैं। सेवा के क्षेत्र में काम करते हैं, शिक्षा के क्षेत्र में काम करते हैं, सांस्कृतिक क्षेत्र में काम करते हैं और जो गरीबी, भूखमरी और बेरोजगारी है, इसको दूर करने के लिए हम आर्थिक विकास के भी क्षेत्र में काम करते हैं। अलग-अलग क्षेत्र से जो कुछ काम होता है उसे अंततोगत्वा समाज परिवर्तन में उसका कुछ ना कुछ योगदान होता है और इसी योगदान के पीछे अलग-अलग कार्यकर्ता, अलग-अलग संगठन अपने वैचारिक भूमिका के साथ लगातार लगे हैं। पर अभी भी हम उद्दिष्ट से काफी दूर हैं और उद्दिष्ट से दूर है, इसलिए हमको हमारी गति बढ़ानी होगी और गति बढ़ाने के बाद वो उद्दिष्ट को पूरा करना होगा। हम लोग दुनिया की सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है और अब वर्ल्ड में हमारा पांचवा नंबर है।
We are a rich nation with a poor population. हमारा देश धनवान है पर जनता गरीब है। भूखमरी, बेरोजगारी, गरीबी, महंगाई इससे ग्रस्त है। जातीयवाद, छुआछूत, अस्पृश्यता, उच्च नीचता का भाव समाज के लिए हमारे लिए बहुत दुखद भी है और समाज के प्रगति के लिए घातक भी है। सामाजिक समता और आर्थिक समता, social equality and economic equality समाज में प्रस्तापित हो। और विशेष रूप से एक भी बड़ी समस्या है कि हमारे समाज में दो विशेष रूप से वर्गों के बीच का अंतर बहुत ज्यादा है। जैसे सामाजिक विषमता है वैसे आर्थिक विषमता भी बड़ी है। हम लोग सेवा का काम करते हैं, इसलिए ज्यादातर इस विषय का आप सब लोग विचार करते ही होंगे कि हमारे देश में 124 जिले ऐसे हैं कि जो सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े हुए हैं, जिनको एस्पिरेंट डिस्ट्रिक्ट कहा जाता है, जहां स्कूलें नहीं है, अस्पताल नहीं है, किसानों के लिए फसल के सही दाम नहीं मिल रहे हैं, युवाओं को रोजगार नहीं है, गांव जाने के लिए रास्ते नहीं है, और जिसके कारण वो सामाजिक, आर्थिक, शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़े हुए हैं। हमारे देश में जो अर्बन क्षेत्र है, शहरी क्षेत्र है, उसमें ज्यादातर हम काम करते हैं, उसमें विकास काफी हुआ है। पर 1947 में 90% लोग आबादी गांवों में रहती थी, अब 25 से 30% माइग्रेशन हुआ है। ये जो गांव छोड़कर जो लोग आए हैं, जो मुंबई, दिल्ली, कलकत्ता, चेन्नई, बड़े-बड़े शहरों में आए हैं, ये कोई खुशी से नहीं आए हैं, ये मजबूरी से आए हैं। गांव में अच्छी स्कूल नहीं, गांव में अस्पताल नहीं, गांव में अच्छा लिविंग नहीं, गांव में रोजगार नहीं, गांव में अपना पेट पानी जो कुछ संसार उनको चलाना है वो चला नहीं पाते हैं। गरीबी, भूखमरी और बेरोजगारी के कारण गांव छोड़कर शहरों में आए हैं। उससे शहरों की भी समस्याएं निर्माण हुई है। और इसलिए स्वाभाविक रूप से विकास परिषद और भारत का विकास करने के लिए हमें गंभीरता से सोचना होगा कि हमको किस मार्ग से जाना है और वो मार्ग जो है वो इफेक्टिव होगा। आजकल फास्ट फूड का जमाना है, एलोपैथिक मेडिसिन लोग इसलिए पसंद करते हैं, वो डॉक्टर को बोलते हैं इंजेक्शन लगा दो, इन्हें जल्दी आराम पड़ेगा। अब लोगों की अपेक्षा ये भी कि हमें जल्दी परिणाम मिलने चाहिए और परिणाम मिलने चाहिए, इसलिए हमें भी हमारे विकास की कार्यक्रमों को और नीतियों को इस दृष्टि से तय करना होगा कि कम समय में ज्यादा से ज्यादा उद्देश्य पूरा करने में हम कैसे कामयाब होंगे। ये काम कठिन है पर इम्पॉसिबल नहीं है। हमारे देश का जो जीडीपी ग्रोथ है उसमें से करीब बावन से चौपन परसेंट सर्विस सेक्टर से हमारा ग्रोथ होती है और बाईस से चौबीस परसेंट मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से होती है और बारह से चौदह परसेंट एग्रीकल्चर सेक्टर से होती है। जो ग्रामीण भाग है, रूरल इकोनॉमी है, एग्रीकल्चर है, फॉरेस्ट है, ट्राइबल है, वहाँ ग्रोथ रेट निग्लिजिबल है और वही हमारी आत्मनिर्भर भारत बनाने में सबसे बड़ी हमारी समस्या है। और इसलिए मैं जब विद्यार्थी परिषद का काम करता था तब हमने हमारे उस समय एक अभियान चला था, चलो गांव की ओर, ग्रामोत्थान छात्र हेतु अभियान करके उसका नाम था, कि हम गांवों को समृद्ध बनाएं, संपन्न बनाएं, शक्तिशाली बनाएंगे। तो मैं विशेष रूप से आपसे अनुरोध करूंगा कि Bharat Vikas Parishad में हमें प्रायोरिटी ये जो 124 एस्पिरेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो सामाजिक, शैक्षणिक, आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हुए हैं, उनके विकास के लिए, उस भारत का विकास करने के लिए हमको ज्यादा कोशिश करनी चाहिए। हमारे यहाँ शरद जोशी करके एक किसान संगठन के बहुत बड़े नेता थे, बड़े विचारक थे। आ, कृषि और ग्रामीण क्षेत्र की उनकी विचारधारा बहुत प्रभावी थी। मैं उनके विचारों का काफी बड़ा समर्थक रहा हूं और वो liberal economic thinking for rural agriculture and tribal development, ये उनकी सोच थी। तो आज हमें स्वाभाविक रूप से शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य के क्षेत्र में, आर्थिक विकास जिससे रोजगार निर्माण हो, गरीबी दूर हो, भुखमरी दूर हो, बेरोजगारी दूर हो, उसके विकास में इन लोगों के लिए विशेष प्रायोरिटी देकर काम करना होगा। हम भी कुछ कार्यकर्ता मिलकर पिछले तेईस साल से इसी Nagpur से विदर्भ के क्षेत्र में, वनवासी क्षेत्र में बारह सौ एकल विद्यालय चलाते हैं और उसमें हमारे अभी करीब बारह सौ टीचर हैं और वो पूरा समय हम कोई ग्रांट नहीं लेते हैं। करीब अठारह हजार विद्यार्थी हमारे यहाँ पढ़ते हैं, पर जो जिस क्षेत्र में ये है वहां छह के बाद गांव में कोई रह नहीं सकता। नक्सलाइट मूवमेंट जहां से शुरू हुई गढ़चिरौली जिले में, उसमें मैक्सिमम है, मेळघाट, गढ़चिरौली, जहां बहुत ही कठिन परिस्थिति है। और वहां के लिए हमने कोशिश कर रहे कि हम वहां की परिस्थिति कैसे बदलें। मैं पांच साल 95 2000 महाराष्ट्र में मंत्री था, तो मैंने महाराष्ट्र में जो ट्राइबल इलाके थे उसको रोड बनाने की भरकस कोशिश की। आपको याद होगा कि 97 में ये जो मेळघाट है अमरावती जिले में, यहाँ ढाई हजार आदिवासी बच्चे मैल न्यूट्रिशन से मर गए थे।
जब बच्चे का जन्म होता है तो उसका वजन एक किलो और सवा किलो होता है। हमारे में से बहुत से कार्यकर्ता वहां पूरा समय दे के काम कर रहे हैं, बेचारे वहां मेहनत कर रहे हैं और अभी भी वहां स्वास्थ्य की सुविधाएं नहीं है। अभी कोविड के समय वहां काम करने वाले डॉक्टर के लिए मैंने एम्बुलेंस भेजी, ऑक्सीजन सिलेंडर भेजे, वो बाईपैक और कॉन्सेंट्रेटर भेजे। तो वहां जो डॉक्टर है हमारे डॉक्टर सातो करके वर्धा जिला से वहां गए हैं, तो उन्होंने अनेक ऑपरेशंस वो एम्बुलेंस में लोगों के किए। यहाँ डॉक्टर मदन कापरे करके हैं, अपने ही विचार परिवार के हैं, वो बेचारे वहां जाकर आंखों कान के लिए, नाक के लिए अनेक ऑपरेशन वहां जाके करके देते फ्री ऑफ चार्ज। अनेक डॉक्टरें वहां जाते हैं, तो वहां ऐसे काम करने वाले लोगों की कमी नहीं है, फिर भी समस्याएं बहुत गंभीर है। और इसलिए भारत के विकास में अगर असमतोल होगा, डिस्पैरिटी होगी, डिस्क्रिमिनेशन होगा और इसमें अगर अंतर होगा तो स्वाभाविक रूप से हमारे लिए ये बहुत बड़ी समस्या होगी। ये गरीब और धनवान लोगों के बीच में ये जो अंतर है, ये जो खाई है, इसको कम होना भी आवश्यक है। और इसलिए शिक्षा, स्वास्थ्य, सेवा और विकास के क्षेत्र में उनको अवसर मिले। और इसलिए हमने अनेक प्रकार की योजनाएं की, जिसमें आप लोगों का भी सहयोग बहुत महत्वपूर्ण है कि अभी गोबर से पेंट बनाने का काम किया हमने खादी ग्राम उद्योग में, तो अब करीब डेढ़ एक सौ फैक्ट्री शुरू हो गई। तो गोबर से पेंट बनने से गोबर का भाव पांच रुपए किलो हो सकता है, गोमूत्र से फिनाइल बन सकता है। अभी मैं एक इस पर बहुत पिछले 2004 से काम कर रहा हूं कि हमारा किसान, हमारा आदिवासी अन्नदाता नहीं ऊर्जादाता बने। तो अभी हम बायो इथेनॉल बना रहे हैं। कल मेरे यहाँ कार्यक्रम था, वो पोस्टपोन हुआ। कल टोयोटो की कैमरी करके गाड़ी जो थी वो किसानों ने तैयार किए हुए 100% बायो इथेनॉल पर हम लॉन्च करने वाले थे, पर कल कैबिनेट की मीटिंग थी रात को, तो वो नहीं हो पाया। अभी वो 11 तारीख को है। हमारे हीरो, बजाज और टीवीएस, इनकी स्कूटर और मोटरसाइकिल अब 100% बायो इथेनॉल पर चल सकती है। टोयोटो, मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू की गाड़ियां चल सकती है। मैंने तो संकल्प किया है कि इस देश से पेट्रोल और डीजल को निकाल देना है।
क्योंकि प्रदूषण से भी हम त्रस्त हैं। Import substitute, cost effective, pollution free और इंडिजीनियस। मैं पीछे लगा रहता हूं, इलेक्ट्रिक गाड़ी, ethanol, methanol, biodiesel, bio LNG, bio CNG. अभी जो पराली होती है जो दिल्ली में पोल्यूशन का कारण बनी हुई है, राइस स्ट्रॉ, इससे पानीपत में हमने एक बहुत पीछे लगकर एक प्रोजेक्ट शुरू किया है कि पराली से एक लाख लीटर इथेनॉल पर डे और डेढ़ सौ टन बायो बिटुमिन तैयार होता है। मैंने इंडियन ऑयल के चेयरमैन को कहा कि तुम जितना पराली है पूरी जलाते ही है, पूरे पंजाब हरियाणा में पूरे डाल दो प्रोजेक्ट, पूरा बिटुमिन मैं खरीद लूंगा, हमें इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमारे देश में अब sugar cane juice, molasses, BAB molasses, corn, broken rice से इथेनॉल बनता है और इथेनॉल का भाव साठ रुपए लीटर है और पेट्रोल का भाव एक सौ बीस रुपए लीटर है। अब इथेनॉल का माइलेज पेट्रोल के बराबर भी हो गया, वो टेक्नोलॉजी भी हमने लाई है। अब धीरे धीरे ये वनवासी है, वहां बायोमास पड़ा हुआ है, हम बाम्बू लगा रहे हैं। अभी आसाम में बाम्बू से इथेनॉल तैयार हुआ है और हम सोलह लाख करोड़ का इंपोर्ट करते हैं। अगर इसमें से तीन से चार लाख करोड़ भी ग्रामीण और कृषि क्षेत्र में जाएंगे और वहां के आदिवासियों को रोजगार मिल जाएगा और वहां अगर बायोफ्यूल तैयार हो जाएगा, सीएनजी तैयार हो जाएगा, बायो एलएनजी तैयार हो जाएगा। अभी तो मैं ग्रीन हाइड्रोजन भी तैयार करने की हम बात कर रहे हैं। दिल्ली में मेरे पास गाड़ी है जो हाइड्रोजन पे चलती है। कल मेरे पास गोयल साहब आए थे जो हमारे ग्रीन ट्रिब्यूनल के जज हैं, तो मैंने उनको कहा कि आपके घर में ये गाड़ी में बैठकर आप जाइए। जो पेट्रोल, जो पेट्रोलियम से हाइड्रोजन तैयार होता है उसको ब्राउन हाइड्रोजन कहते हैं। जो हमारे विशेष रूप से कोयले से तैयार होता है उसको ब्लैक हाइड्रोजन कहते हैं। और जो बायोमास से, ऑर्गेनिक वेस्ट से और पानी से तैयार होता है उसको ग्रीन हाइड्रोजन कहते हैं। अब दुनिया बदल रही है और अभी हम लोग पानी से हाइड्रोजन तैयार कर सकते हैं। मेरी गाड़ी इतनी सुंदर है जो जिसका नाम है मिराई, टोयोटो की है। तो मिराई का नाम होता है भविष्य। अभी जर्मनी में एक हजार किलोमीटर रेलवे पानी से तैयार किए हुए हाइड्रोजन पर चली। अभी truck, buses, car, steel factory, chemical factory, pharmaceutical factory, हवाई जहाज सब ग्रीन हाइड्रोजन पर चलेगा। अभी हम ऊर्जा इंपोर्ट करने वाले हैं, एनर्जी इंपोर्टर करके हमारा देश है। अगर आत्मनिर्भर भारत बनाना है, भारत को समृद्ध संपन्न बनाना है, तो हमको एनर्जी एक्सपोर्ट करने वाला देश बनना पड़ेगा। और ये कोई कठिन नहीं है।
मैं एक प्रयोग करना करने वाला हूं कि हमारे Nagpur महानगर पालिका में सात साल पहले हमने गंदे पानी से शुद्ध करके महाराष्ट्र सरकार को बेच दिया, टॉयलेट के पानी को। तो पहले हम प्रयोग कर रहे थे तो लोग हंस रहे थे, ये क्या बोल रहे हैं। अब आपको आश्चर्य होगा कि सात साल से हमको 300 करोड़ रुपए साल के मिलते हैं टॉयलेट का पानी बेचकर। तो हमारी विचारधारा है कि योजकस तत्र तंत्र दुर्लभा, no one is waste, no material is waste. It is depending upon the appropriate technology, appropriate vision, appropriate leadership कि हम सामान्य व्यक्ति को असामान्य बना सकते हैं और वेस्ट मटेरियल से हम वैल्यू एडिशन करके वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं, वेस्ट टू वेल्थ। और यही हमारी फिलोसॉफी है। डॉक्टर हेडगेवार जी यही कहते थे कि सामान्य लोगों को संगठित करके, उनको अच्छे संस्कार करके उन व्यक्तियों को असामान्य बनाना, यही संघ के व्यक्ति निर्माण का जो कार्य है, यही तो प्रोसेस है। नानाजी देशमुख पहली बार जब Nagpur कार्यालय आए थे वाशिम से, तो कार्यालय में साफ सफाई का काम करने के लिए आए थे, पर वहां से संस्कार लेकर वो संघ का परेक लग गया तो कितने बड़े हो गए। दत्तोपंत जी के साथ एक रामदास जी करके थे, अभी नहीं है, वो भी अच्छे हैं, वो यहाँ एक देहात में थे। दत्तोपंत जी के साथ काम करते करते वो बहुत बड़े कार्यकर्ता बन गए। तो हमारी संगठन में ये ताकत है और इसलिए technology, innovation, research, successful practices, skilled, इसको हम नॉलेज कहते हैं। और conversion of knowledge into wealth and conversion of waste into wealth हमारा भविष्य है। तो ये दिव्यांगों को कोई खुर्ची बांटना, किसी को चश्मा देना, ये बहुत प्रिलिमिनरी काम है, इससे नहीं हो पाएगा। मैं हमने अभी चालीस हजार लोगों को Nagpur में देश का सबसे बड़ा कैंप किया। हमारे आमदार बैठे मोहन मते, इनके मतदार क्षेत्र में दस हजार लोगों को हमने अभी चालीस हजार लोगों को चालीस करोड़ का साहित्य बांटा है। ये आवश्यक है। अभी मैं दिव्यांगों के लिए बारह करोड़ रुपए का सुंदर पार्क बना रहा हूं, बहुत ही टेक्नोलॉजी का उपयोग करके, कि अंधा आदमी भी ब्रेल लिपि में हाथ लगाएगा तो पढ़ लेगा क्या है, उसके लिए पूरी नई टेक्नोलॉजी से बना रहे हैं। पर यह पर्याप्त नहीं है। जो सोशो इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन हमें करना है, जो आर्थिक विषमता दूर करनी है, सुखी समृद्ध संपन्न शक्तिशाली राष्ट्र बनाना है, सुपर इकोनॉमिक पावर देश को बनाना है और विशेष रूप से विश्वगुरु बनाना है भारत को, तो हमें और गति से काम करना होगा और वो सभी क्षेत्रों में काम करना होगा। जो सरकार में है वो सरकार में काम करेंगे, जो संगठन में है वो संगठन में काम करेंगे। उद्देश्य सबका एक ही है कि राष्ट्र का पुनर्निर्माण कैसे हो, और इसी भाव से राष्ट्रीय विचारधारा के आधार पर भारतीय विकास परिषद कार्य कर रही है। और मुझे बहुत विश्वास है कि आने वाले समय में बहुत चैलेंजेस हैं।
और मैं अक्सर लोगों को एक बात कहता हूं कि there are some people who convert problems into opportunities and there are some people who convert opportunities into the problem. तो अभी जमाना यह है कि कम समय में ज्यादा काम कैसे करना। अभी हम हाईवे बना रहे हैं तो दिल्ली से मुंबई जाने के लिए तीस घंटा लगता है, अब बारह घंटे में जाएंगे। दिल्ली से देहरादून जाने के लिए नौ घंटे लगते हैं, इस दिसंबर एंड तक दो घंटे में जाएंगे। दिल्ली से हरिद्वार दो घंटे में जाएंगे, दिल्ली से अमृतसर चार घंटे में जाएंगे, दिल्ली से चंडीगढ़ ढाई घंटे में जाएंगे, दिल्ली से जयपुर दो घंटे में जाएंगे, दिल्ली से कटरा छह घंटे में जाएंगे, दिल्ली से श्रीनगर तो आठ घंटे में जाएंगे और चेन्नई से बेंगलोर दो घंटे में जाएंगे। इसलिए क्योंकि लॉजिस्टिक कॉस्ट कम हो। अब आप सब उद्योग व्यापार से जुड़े हुए हैं, हमारी लॉजिस्टिक कॉस्ट चौदह परसेंट सोलह परसेंट है। और अगर हमने रोड अच्छे बना दिए और डीजल और पेट्रोल के बजाय अगर सीएनजी एलएनजी लगाए, अभी मैंने एलएनजी का ट्रक लॉन्च किया पूना में, तो एक ट्रक एक बार चौदह सौ किलोमीटर चलता है और सौ रुपए के डीजल के बजाय पचास रुपए का डीजल लगता है, तो कॉस्ट कम हो गई। इलेक्ट्रिक ट्रक आ रहा है, इलेक्ट्रिक बस आ रही है। अभी बेंगलोर में मैं गया था तो मैं हवा में उड़ने वाली डबल डेकर बस शुरू करना सोच रहा हूं कि हवा में लोग उड़ते जाएंगे। तो ये नथिंग is impossible. तो ये क्या है, ये प्रगति और विकास हर क्षेत्र, एग्रीकल्चर, रूरल, ट्राइबल, टूरिज्म, हम सब क्षेत्रों को अच्छा करें। अभी हम लोग बड़े धार्मिक श्रद्धा, मैं अयोध्या के लिए चालीस हजार करोड़ के काम कर रहा हूं। अभी मथुरा के लिए भगवान श्री कृष्ण के लिए पैंतीस हजार करोड़ के काम कर रहा हूं वहां के डेवलपमेंट के। मैं चार धाम के लिए बारह हजार करोड़ का रोड बना, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री। बुद्ध सर्किट के लिए बाईस हजार करोड़ के रोड बन गए, वो जैन स्थान था वहां जोड़ रहे हैं। अभी अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के लिए मैंने वो बीच में रोड से चार ब्रिजेस बनाकर चारों गुरुद्वारों को रोड से जोड़ा है। वो इसलिए कि विदेशों से, दुनिया से लोग आए, छह महीने नहीं साल भर यात्रा कर सके, दर्शन कर सके, ऐसा देश बने। अभी मानस सरोवर का रोड नब्बे परसेंट पूरा हुआ है पिथौरागढ़ से, भारत से। तो मेरी इच्छा है कि हम मानस सरोवर जाना है तो नेपाल जाने की जरूरत नहीं, हम हिंदुस्तान से जाएंगे। तो ये एक एक चीज जो होगी उसी क्षेत्र का कहीं ना कहीं फायदा होगा। तो वैसे ही Bharat Vikas Parishad एक कैटलिस्ट है सामाजिक आर्थिक परिवर्तन में, राष्ट्र के पुनर्निर्माण में और भारत के विकास में आपकी महत्वपूर्ण भूमिका है। और इस भूमिका के लिए दो ही बातों का मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसकी अप्रोप्रिएट विजन आप तैयार करिए। देखिए, लकड़ी तोड़ने वाले के शरीर से कितना भी पसीना निकलता है तो भी वो कभी पहलवान नहीं बनता। केवल मेहनत करने से नहीं होगा, अप्रोप्रिएट विजन होनी चाहिए। जो पहलवान बनता है वो बराबर कसरत उसी प्रकार से करता है। तो मुझे लगता है कि we should have appropriate planning, appropriate vision, appropriate decision making process.
मैं अक्सर एक बात कहता हूं, you can donate eye but you can not donate vision. Lack of vision ये हमारी समस्या होती है। तो आप जैसे प्रमुख लोग चिंतन करके हम कौन से कार्यक्रम करें, कौन सी दिशा में करें, कहाँ करें, कैसे करें, उसका सोशियो इकोनॉमिक कितना परिणाम हुआ है, हमारा उद्दिष्ट के नजदीक कितने हम पहुंचे हैं, इसका मूल्यांकन हम करेंगे तो पता चल जाए। जैसे सरकार में हम ऑडिट करते हैं, फाइनेंशियल ऑडिट इंपॉर्टेंट है पर परफॉर्मेंस ऑडिट नहीं होता। तो performance audit is more important than financial audit. मैं स्कूल में था तो एक लड़का था, तो वो हमारी परीक्षा में फेल हो गया। तो उसके माता पिता को स्कूल में आए और हमारे स्कूल टीचर के पास वो बैठ के बोलते, इतना दिन भर अध्ययन करता, फेल कैसे हुआ? तो उनका आक्षेप था कि ये चार चार घंटे दिन भर यही करता, अभ्यास करता और ये कैसे फेल हो गया? तो टीचर ने उसको पूछा, तुम क्या करते हो? बोले, मैं दिन भर जब स्कूल में आता हूं तो सब चीजों को मैं रफ में लिखता हूं और घर जाके मैं फेयर करने का काम करता हूं। <laughs> तो ये रफ से फेयर करने से कुछ नहीं होगा, खाया पिया कुछ नहीं, गिलास पड़ा अठन्ना वाली कहानी है। You need to have a planning कि जिससे कारण इतना परिणाम उसका निकले, तब देश आगे जाएगा। और इसीलिए विवेकानंद जी की भविष्यवाणी थी, मुझे भी जल्दी जाना है, वो, वो पूरी करने की आपकी और हमारी सबकी जिम्मेदारी है। उनने अमेरिका में कहा था कि अठारहवीं सदी जो है वो मुगल सल्तनत की थी, सब जगह मुगल बादशाह थे। उन्नीसवीं सदी जब आई तब यूनियन जैक सब तरफ था, अंग्रेजों का राज्य था। ये लोग कहने लगे थे कि ये जो सूरज है अंग्रेजों का, ये कभी नहीं जाएगा, अस्त नहीं हुआ इसका। पर बीसवीं सदी जो आई थी वो विशेष रूप से अमेरिका एक सुपर पावर करके उनका बोलबाला था। और तब विवेकानंद जी ने कहा था कि इक्कीसवीं सदी जो है वो हिंदुस्तान की है, वो आपकी और हमारी है। और इसी को पूरा करने के लिए, इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए कम समय में ज्यादा से ज्यादा परिणाम निकालकर राष्ट्र के पुनर्निर्माण में हम क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, यही हमारी सबसे बड़ी एजेंडा है, समस्या भी है, आह्वान भी है और चैलेंज भी है। और इसमें आप लोग बहुत अच्छी कोशिश कर रहे हैं और प्रयास भी कर रहे हैं, कोशिश भी कर रहे हैं। निश्चित रूप से हम सबके सामूहिक प्रयासों को इसमें सफलता मिलेगी, हमारा उद्देश्य पूरा होगा और हमारा भारत विश्व गुरु बनेगा, दुनिया के नंबर एक की महाशक्ति बनेगा। और हमारा अध्यात्म, हमारा योग विज्ञान, हमारी मूल्याधिष्ठित जीवन पद्धति, परिवार पद्धति, हमारा इतिहास, हमारी संस्कृति, हमारी विरासत, इसके सब के आधार पर हम विश्व को दिशा देंगे। ऐसी ताकत हमारे इस देश में है और हम सबके सामूहिक प्रयासों से वो सपना जल्दी ही पूरा होगा। इसी विश्वास के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद।